Hello everyone, today we will discuss MCQs on relativity part 7. Part 6 हम लास्ट टाइम हमने अपलोड किया था। Now part 7 का फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, the essential requirement for frame of reference is that it should be. हमारा फ्रेम ऑफ रेफरेंस कैसा होना चाहिए? रिजिड होना चाहिए, सॉफ्ट होना चाहिए, बोथ नन। हमारा फ्रेम ऑफ रेफरेंस कैसा होना चाहिए? ऑलवेज रिजिड। हमारा फ्रेम ऑफ रेफरेंस कैसा है? हमारा फ्रेम ऑफ रेफरेंस रिजिड है। तो option A is the right option. Next question है, calculate the percentage contraction of 1 metre rod moving with velocity 0.8 c at an angle of 60 degree. ठीक है भाई, तो ये c है। तो हमारा क्या दिया है? लेंथ दी है L naught equal to 1 metre, actual length दी है। किस वेलोसिटी से चल रहा है ये? 0.8 सी वेलोसिटी से चल रहा है। कितने एंगल पर चल रहा है? 60 डिग्री पर। यानी कि ये जो है हमारा, ये इस तरह से है कि ये फ्रेम जो है ये बी वेलोसिटी से चल रहा है 0.8 सी से, और ये जो रॉड रखी हुई है इसके साथ कितने एंगल पर रखी हुई है? ये 60 डिग्री पर रखी हुई है। ठीक है, फ्रेम हमने मान लिया कि फ्रेम हमारा एक्स डायरेक्शन में चल रहा है, ये वाई है, ये आपकी वाई प्राइम है, ये एक्स प्राइम होगी, और ये फ्रेम है आपका एस प्राइम। अब जो ऑब्जर्वर है उसको लेंथ कितनी कॉन्ट्रैक्ट होती हुई अपीयर होगी। ऑब्जर्वर यहां से देखता है, अब उसे लेंथ के दो कंपोनेंट दिखाई देंगे, एक एल एक्स कंपोनेंट दिखाई देगा और एक एल वाई कंपोनेंट दिखाई देगा। उसे एल एक्स कंपोनेंट जो दिखाई देगा कितना दिखाई देना चाहिए? अगर इसकी लेंथ हमने कितनी दी है 1 मीटर, तो कितना दिखाई देगा आपका L naught. L Y component कितना दिखाई देगा? L naught. लेकिन हमें पता है कि जब ये एंगल पर है तो ये एल वाई कंपोनेंट कितना हो गया इसका एल नॉट कॉस 60, और ये वाला कंपोनेंट कितना हो जाता है आपका एल नॉट साइन 60। तो इसे ओ ऑब्जर्वर को देखने पर ये कितना दिखाई देगा? एल नॉट कॉस 60, और ये कितना दिखाई देगा? एल नॉट साइन 60। लेकिन जिस डायरेक्शन में चलता है उसके साथ कौन आता है? गामा फैक्टर। तो इसके साथ क्या आ जाएगा हमारा? गामा फैक्टर आ जाएगा root one minus V square upon C square. तो equal to L naught cos 60 की वैल्यू कितनी हो जाती है? One by two root one minus B की वैल्यू कितनी दी है? 0.8 सी अपॉन सी का whole square equal to L naught by two into इस फैक्टर को सॉल्व करोगे आप तो कितना मिल जाएगा आपको 0.6। तो ये कितना आ जाएगा 0.3 एल नॉट। एल नॉट की वैल्यू कितनी दी है? 1, तो ये आ गया आपका 0.3 मीटर। एल वाई को कैलकुलेट करोगे, L Y equal to L naught sine 60, और साइन 60 की वैल्यू कितनी होती है? Root three by two.
एल नॉट की वैल्यू दी है इन्होंने वन, तो ये आ जाएगी आपकी root three by two metre. L अगर एपरिंग लेंथ निकालेंगे तो कितनी हो जाएगी आपकी, L X square plus L Y square equal to root three by O three का स्क्वायर, तो कितना हो गया भाई आपका zero point zero nine plus three by four. Root three by two का स्क्वायर करोगे तो कितना हो जाएगा थ्री बाई फोर, और थ्री का स्क्वायर करोगे तो पॉइंट जीरो नाइन। ठीक है भाई, दोनों को इसको ऐड कर लोगे, ऐड करके इसे कैलकुलेट कर लोगे, कैलकुलेट करने के बाद इसका आंसर कितना आ जाएगा आपका, तो ये आ जाता है आपका zero point nine one metre. Calculate क्या करना है आपको, कैलकुलेट करना है percentage contraction, contraction that is L naught minus L upon L naught into hundred equal to L naught कितना दिया है वन मीटर, एल कितना आया है आपका zero point nine one upon one into hundred. ठीक है भाई, तो ऊपर कितना बचा आपका नाइन, ठीक है भाई, point zero nine into hundred, hundred की मल्टीप्लाई करोगे तो आपका कितना आ जाएगा ये नाइन परसेंट। तो option C is the right option. Next question है आपका, which is statement is not true for moving electron. Moving electron के लिए कौन सा स्टेटमेंट आपका ट्रू नहीं है? Have mass independent speed, have charge independent of speed, may be diffracted, can be deflected by m. तो कौन सा स्टेटमेंट आपका ट्रू नहीं है? Have mass independent of speed. इसका मास क्या होता है? मास होता है आपका m equal to M naught upon root one minus V square upon C square. तो मास क्या करता है? मास वेलोसिटी पे डिपेंड करता है, तो वेलोसिटी से इंडिपेंडेंट नहीं है। तो option A is right option. Next question है फोटोन, फोटोन का रिलेटिव मास कितना हो जाएगा? हमें पता है कि फोटोन की जो वेलोसिटी होती है वो सी होती है, रेस्ट मास जीरो होता है, और m इक्वल टू जो रिलेटिव मास है वो होता है m naught upon root one minus V square upon C square. जब v को आप जीरो रख दोगे तो आपका रिलेटिव मास कितना हो जाएगा? इनफाइनाइट, बहुत ज्यादा होता है। तो option C is the right option. ठीक है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, two photon propagate in same direction then their relative speed. हमें पता है कि c पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, तो option B is the right option. Next question है, relativistic velocity of a particle is given by. तो रिलेटिविस्टिक वेलोसिटी जो है पार्टिकल की वो कितनी होती है, क्वेश्चन में ये पूछा गया है इन टर्म्स ऑफ किसमें, मोमेंटम में। ठीक है, तो हमें पता है कि अगर हम बात करें P equal to कितना होता है हमारा एम बी। एम की वैल्यू कितनी होती है, एम की वैल्यू होती है आपकी M naught B upon root one minus V square upon C square. हमने क्या पुट कर दिया यहाँ पर, M equal to M naught upon root one minus V square upon C square. ठीक है भाई, स्क्वायर, स्क्वायर रूट हटाने के लिए दोनों तरफ स्क्वायर कर दो बोथ साइड, तो P square equal to M naught square V square upon one minus V square upon C square. ठीक है भाई, नीचे आप एलसीएम ले लो, तो P square equal to M naught square V square upon C square minus V square upon C square. ठीक है भाई, ये सी स्क्वायर ऊपर चला जाएगा और ये C square minus V square इधर आ जाएगा, तो आपका कितना हो जाएगा P square C square minus V square equal to M naught square V square C square. तो लेफ्ट हैंड साइड में ब्रैकेट ओपन कर दो, तो P square C square minus P square V square equal to M naught square V square C square. हमें तो वेलोसिटी निकालनी है, तो वेलोसिटी को एक तरफ ले लो, तो कितना हो जाएगा आपका वी स्क्वायर कॉमन आ जाएगा उधर आके, तो P square C square equal to M naught square V square C square plus P square V square. Right hand side में आपका वी स्क्वायर कॉमन आ रहा है, तो M naught square C square plus P square V square. तो वी स्क्वायर इक्वल टू कितना हो जाएगा आपका P square C square upon M naught square C square plus P square. ठीक है भाई, तो v की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी, स्क्वायर रूट ऑफ ये ले लोगे तो इसका पीसी हो जाएगा स्क्वायर रूट, और इसका कितना आ जाएगा square root of P square plus M naught square C square. तो राइट ऑप्शन आपका क्या हो, option A is the right option. Next question है आपका, sun is inertial frame, moon is inertial frame, earth is inertial, earth is non inertial. तो फोकाल्ट पेंडुलम क्या बताता है हमें, फोकाल्ट पेंडुलम बताता है कि earth is non inertial frame of reference. ठीक है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन है, who propose the existence of universal frame of reference. किसने प्रपोज किया था यूनिवर्सल फ्रेम ऑफ रेफरेंस का, मैक्सवेल ने। जब मैक्सवेल ने मैक्सवेल इक्वेशन दी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को डिफाइन किया, तब उन्होंने कहा universe frame of reference exist करता है। तो option B is the right option. Next question है आपका, can be given by can be given by the decay of muons. ठीक है, तो option C is the right option. हम मेसोन्स को पढ़ते हैं तो muons is the right. A frame of reference fixed in star is, हमें पता है अगर फ्रेम एक फ्रेम को हम स्टार पे फिक्स कर दें तो वो कैसे होगा, नॉन इनर्शियल होगा। तो option B is the right option. Next question है अगर हमारा, The concentration in the length of an object due to relative motion between the object and observer take place, यानी कि लेंथ कॉन्ट्रैक्शन ऑब्जर्वर और ऑब्जेक्ट के बीच में कब प्लेस होता है? जब वो दोनों सेम डायरेक्शन में मूव कर रहे हो, along the direction of motion. तो option B is the right option. Next question है हमारा, experimental evidence of time dilation can be given by, हमें पता है डीके ऑफ म्यून्स, तो option C is the right option. If L is 11 meter in Michelson Morley experiment, U equal to 30 kilometer per second and wavelength wavelength of light is 6000 angstrom, then the fringe shift will be. तो हमें पता है L गिवन है क्वेश्चन में, L equal to 11 meter, U given है 30 kilometre per hour per second, और क्या गिवन है, लैम्डा गिवन है 6000 एंगस्ट्राम। ठीक है, तो इसे 6000 एंगस्ट्राम को क्या कर देंगे हम, 10 to the power minus ten metre में तो कन्वर्ट कर देंगे ये एंगस्ट्राम में। ठीक है भाई, किलोमीटर को मीटर में चेंज कर देंगे तो 30, एक kilometre 30 ten to the power 3 metre per second. ठीक है भाई, delta N equal to two L V square upon C square lambda. ठीक है भाई, तो 2 की वैल्यू 2, एल की वैल्यू कितनी दी है 11, वी स्क्वायर, वी की वैल्यू कितनी दी है 30 into ten to the power 3 का whole square upon C square 3 into ten to the power 8 का whole square into lambda. Lambda की वैल्यू कितनी दी है आपको, लैम्डा की वैल्यू दी है 6000 into ten to the power minus ten metre. ठीक है भाई, तो जब आप इसे सॉल्व कर लोगे तो डेल्टा एन की वैल्यू कितनी आ जाती है आपकी, डेल्टा एन की वैल्यू आ जाएगी 0.366। ठीक है, right option is option D. Next question है आपका, two particle are moving along a straight line towards each other with uniform velocity of 0.8 c and 0.5 c respectively. The relative velocity, तो रिलेटिव वेलोसिटी पूछी है तो हम फ्रेम बना लेते हैं, हम दो फ्रेम बना लेंगे। हमारा एक फ्रेम रेस्ट में होता है, एक फ्रेम हमारा मोशन में होता है जो we velocity चल रहा है। दो पार्टिकल हैं हमारे, एक इधर चल रहा है, एक इधर चल रहा है। तो एक को हमने मान लिया 0.8 c, एक को हमने मान लिया 0.5 c। तो इसको हमने जो ये वाला पार्टिकल है इसको हमने फ्रेम का वेलोसिटी मान ली यानी कि 0.8 सी, और इसको हमने किसकी मान ली, 0.5 सी पार्टिकल की। ये किसको दिखाई दे रही है, ये ऑब्जर्वर ओ को दिखाई दे रही है। ऑब्जर्वर ओ क्या देख रहा है कि फ्रेम की वेलोसिटी v जो है वो 0.8 सी है, पार्टिकल की वेलोसिटी जो u है वो 0.5 सी है। कैलकुलेट क्या करना है, इसके रेस्पेक्ट में इसकी वेलोसिटी s प्राइम, ये जो इस ये जो ये पार्टिकल है इसके रेस्पेक्ट में इसकी, और ये पार्टिकल कौन है, O प्राइम। O प्राइम को इसको वेलोसिटी कितनी दिखाई देगी, u प्राइम। तो हमें u प्राइम कैलकुलेट करना है। U प्राइम इक्वल टू कितना होता है आपका, u minus b upon one minus u v upon c square. तो u कितना है हमारा 0.5 c, v कितना है हमारा 0.8 c upon one minus 0.5 c into zero point eight c upon c square. C से सी स्क्वायर कट गया, ऊपर कितना बचा आपका u prime equal to minus का 0.3 c upon one minus का 0.4। ठीक है भाई, तो इसे नीचे कितना बचा आपका माइनस का 0.3 c अपॉन 0.6, तो ये कट गया, ये आ गया टू टाइम्स, तो कितना आ गया आपका 0 पॉइंट, तो हमारा कित, हमारा कितना बचता है भाई रिमेनिंग माइनस का c by two equal to minus का 0.5 सी, और मैग्नीट्यूड फॉर्म में कितना हो जाएगा u prime equal to 0.5 c। तो right option is option B, option B is the right option. Next question है हमारा, a particle of rest mass this, तो रेस्ट मास दिया पार्टिकल का, तो एम नॉट इक्वल टू कितना दिया है आपका two into ten to the power minus twenty four K G. Moving with speed, velocity दी है इस पार्टिकल की, किस वेलोसिटी से मूव कर रहा है two point one into ten to the power eight metre per second. Its moving mass, इसका मूविंग मास एम कैलकुलेट कराया है। हमें पता है एम इक्वल टू कितना होता है m naught upon root one minus v square upon c square. तो एम नॉट कितना है हमारा two into ten to the power minus twenty four upon root one minus two point one into ten to the power eight upon three into ten to the power eight का whole square. Ten to the power eight ten to the power eight से कैंसिल आउट हो जाएगा, तो कितना बचा हमारा two into ten to the power minus twenty four upon square root one minus, अगर इसे हम ध्यान से देखें तो ये कितना three point seven times cancel out हो जाएगा, तो रूट वन माइनस पॉइंट सेवन का स्क्वायर। ठीक है भाई, तो हमारा एपरिंग मास कितना आ गया two into ten to the power minus twenty four upon root one minus zero point four nine, ठीक है भाई, equal to two into ten to the power minus twenty four upon square root of one में से आपका जीरो पॉइंट नाइन गया तो कितना बचेगा आपका जीरो पॉइंट फाइव वन, ठीक है भाई। जब इसे आप कैलकुलेट कर लोगे तो मास कितना, तो कितना आ जाता है भाई हमारा two point eight into ten to the power minus twenty, ten to the power minus twenty four. तो right option is option A, option A is the right option. Next question है हमारा, under special theory of relativity E upon C का स्क्वायर है माइनस पी स्क्वायर। क्या होता है हमारा, अगर इसे आप ध्यान से देखोगे तो ये है ई अपॉन सी का whole square minus P square, इसका स्क्वायर कर दो तो E square upon C square minus P square. So that हम इसे क्या भी लिख सकते हैं, E square minus P square C square. और ये किसके बराबर होता है हमें पता है, E square minus P square C square equal to M naught square C की पावर फोर। और दिस क्वांटिटी, ये तो राइट हैंड साइड वाली तो क्या है, कांस्टेंट है, तो ये क्वांटिटी क्या रहती है रिलेटिविटी में, इनवेरिएंट रहती है, तो रिमेन्स इनवेरिएंट। तो option A is the right option. उसने डायरेक्ट डायरेक्ट ये ना कह के, या तो वो ये कहता कि E square minus P square C square, या फिर वो कहता कि E square equal to P square C square plus M naught square C की पावर फोर इज इनवेरिएंट, या फिर वो कहता है कि E equal to root P square C square plus M naught square C की पावर फोर इज इनवेरिएंट और नॉट। उसने इसको इस फॉर्म में दे दिया, तो वो भी क्या रहेगा हमारा, रिमेन्स इनवेरिएंट रहेगा अंडर लोरेंट्ज ट्रांसफॉर्मेशन या स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, ठीक है भाई। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the relativistic form of Newton second law. हमें पता है F इक्वल टू कितना होता है, F इक्वल टू होता है d P over d t, P equal to होता है हमारा एम बी, यहां पर हम m की वैल्यू पुट कर देंगे, M naught B upon root one minus V square upon C square. इसको हम ऊपर ले जाएंगे, बाई पार्ट डिफ्रेंशिएट कर देंगे, तो d over d t, M naught constant है बाहर आ गया, तो ये कितना हो गया v into one minus V square upon C square की पावर माइनस वन बाई टू। इसको फर्स्ट मान लो, इसको सेकंड मान लो, फर्स्ट और सेकंड मान के डिफ्रेंशिएट कर दो, तो F equal to M naught V as it is, second का डिफ्रेंशिएशन तो पावर का minus one by two, one minus V square upon C square की पावर माइनस थ्री बाई टू, पहले पावर का कर दिया, into minus two V upon C square V square का into d V over d t, ठीक है भाई, प्लस सेकंड का डिफ्रेंशिएशन First second as it is one minus v square upon c square की power minus one by two और सेकंड का differentiation d v over d t. Clear है अभी? तो इसमें से अगर आप देखोगे तो d v over d t भी कौन कॉमन आ रहा है, d v over d t भी कॉमन ले लिया हमने। और देखो क्या क्या बचा आपका, अगर आप देखोगे इसे ध्यान से तो आपका ये टू से ये टू कैंसिल आउट हो जाता है, माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाता है, तो क्या बचा ये v square upon c square one minus v square upon c square की पावर माइनस थ्री बाई टू। इधर क्या बचा आपका प्लस माइनस का वन बाई टू। अब आप देखोगे इन दोनों में से कुछ कॉमन टर्म आ रही है, तो f इक्वल टू कितना हो जाएगा m naught d v over d t. इसमें से आप one minus v square upon c square की power minus three by two common ले लोगे तो यहाँ पर बचेगा v square upon c square, वहाँ पे प्लस का वन बचेगा, माइनस का v square upon c square. तो v square upon c square से सी स्क्वायर कट जाएगा तो कितना आ जाएगा m naught d v over d t one minus v square upon c square. तो right option is A, option A is the right option. ठीक है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन है the relativistic mass of a particle exceed its rest mass by a given fraction f, the velocity of v upon c is, यानी कि वो कह रहा है कि एक पार्टिकल का मास उसके रेस्ट मास को रिलेटिविस्टिक मास एक्सीड करता है बाई ए फ्रैक्शन एफ, यानी कि m minus m naught upon m naught equal to f। ठीक है भाई, कितने टाइम्स कितने फ्रैक्शन है एफ, तो हम इसे क्या लिख सकते हैं m upon m naught minus one equal to f। तो m अपॉन एम नॉट को क्या लिख सकते हैं हम, m अपॉन एम नॉट को लिख सकते हैं हम वन प्लस एफ। अगर वो क्वेश्चन में हमसे दोनों मास का रेशो पूछता, m अपॉन एम पूछता, तो सीधा सीधा हमारा कितना आ जाता, वन प्लस एफ आ जाता। लेकिन उसने क्या पूछा है, उसने v अपॉन सी पूछा है, तो हमें पता है कि m इक्वल टू कितना होता है हमारा m naught upon root one minus v square upon c square. Clear है भाई? हमें क्या कैलकुलेट करना है, हमें कैलकुलेट करना है बी अपॉन सी। तो हम क्या करें, बी अपॉन इसको इधर ले आए इस फैक्टर को, तो root one minus v square upon c square equal to m naught upon m, और एम नॉट अपॉन एम यहां से कितना हो जाएगा, यहां से हो जाएगा one upon one plus f, क्योंकि m upon f naught is one plus f, तो उल्टा m naught upon m is one upon one plus f, c square equal to one upon one plus f का whole square. Clear है भाई? तो हमें क्या चाहिए, हमें तो b square upon c square चाहिए, तो हम वन को भी उधर ले जाएंगे। तो वन को उधर ले जाएंगे तो हमारा v square upon c square equal to कितना हो जाएगा, one minus one upon one plus f का होल स्क्वायर। तो वन अपॉन एफ का स्क्वायर हमने एलसीएम ले लिया, ठीक है। तो इधर आ गया आपका वन प्लस एफ का स्क्वायर माइनस वन। ऊपर हम वन प्लस एफ का स्क्वायर ओपन कर देंगे तो v square upon c square equal to कितना हो जाएगा हमारा, one plus f square plus two f minus one upon one plus f का होल स्क्वायर। वन से आपका वन कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है भाई। तो v अपॉन सी कितना हो जाएगा आपका, v upon c square root हो जाएगा, उधर ऊपर f कॉमन आ जाएगा तो one plus O f plus two bracket में बचेगा आपका f plus two upon one plus f का होल स्क्वायर। तो right option is, right option कौन सा हो जाएगा हमारा, ऑप्शन ए। तो option A is the right option, ठीक है। अभी नीचे वन प्लस एफ का होल स्क्वायर है और उसका स्क्वायर रूट है, तो जब स्क्वायर रूट से बाहर निकालोगे तो क्या मिलेगा, सिर्फ हमें वन प्लस एफ मिलेगा। इसको हम लिख देते हैं फिर भी। तो v, तो v upon c equal to ऊपर स्क्वायर रूट हो जाएगा f f plus two upon नीचे क्या बचेगा, सिर्फ वन प्लस एफ, क्योंकि होल स्क्वायर किसको खत्म कर देगा, स्क्वायर रूट को, ठीक है भाई। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, momentum of a particle of rest mass m naught and kinetic energy k। Energy में रिलेशन क्या होती है हमारी, हमें पता है कि एनर्जी और मोमेंटम में रिलेशन क्या होती है हमारी, E square equal to P square C square plus m naught square C की पावर फोर। लेकिन तो हमें किसी में चाहिए मोमेंटम एंड काइनेटिक एनर्जी, तो kinetic energy equal to total energy equal to कितनी हो जाती है, kinetic energy plus rest mass energy. तो काइनेटिक एनर्जी को इसमें के से डिनोट किया गया है, रेस्ट मास एनर्जी कितनी होती है, एम नॉट सी स्क्वायर। इस वैल्यू को हम यहां पर पुट कर देंगे तो k plus m naught c square का whole square equal to P square C square plus m naught square C की पावर फोर। लेफ्ट हैंड साइड में स्क्वायर ओपन कर दो तो k square plus m naught square C की power four plus two k m naught c square equal to P square C square plus m naught square C की power four. M naught square C की पावर है फोर, एम नॉट सी स्क्वायर फोर से कट गया, तो हमारा P square C square equal to कितना आ गया, K square plus two K M naught C square. हमें तो मोमेंटम चाहिए, तो P square equal to K square upon C square plus two K M naught C square upon C square. C square से सी स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया, तो P इक्वल टू कितना आ गया आपका, root K square upon C square plus two K M naught. ठीक है भाई, वो यहां से m को भी कॉमन ले सकता था। ठीक है, तो ऑप्शन कौन सा हो जाता है हमारा, राइट ऑप्शन कौन सा हो गया हमारा, option A is the right option. ठीक है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, length of a body becomes as body moves with velocity of light. तो लेंथ कितनी हो जाएगी अगर बॉडी की वेलोसिटी c के बराबर हो जाए तो लेंथ कितनी हो जाएगी, appearing length L naught root one minus V square upon C square. Appearing length हमेशा क्या होगी, डिक्रीज होगी, कॉन्ट्रैक्ट होती हुई दिखाई देगी। लेकिन अगर v इक्वल टू सी दे दे तो सीधा सीधा कितना हो जाएगा, अगर ऑप्शन में होता कि डिक्रीज तो वहां पर हम कौन सा ऑप्शन लगाते, डिक्रीज ऑप्शन पे टिक करते। लेकिन यहाँ पर वैल्यू दी हुई है तो हम वैल्यू कैलकुलेट कर देते हैं, L naught root one minus C square upon C square, one, one minus one zero. तो option D is the right option, which is not possible. Hence we can say that any particle cannot travel with the velocity of light. अगर कोई ऑब्जेक्ट है तो क्या उसकी लेंथ जीरो हो सकती है? हो ही नहीं सकती। तो इसके क्या रिजल्ट निकलता है, इससे रिजल्ट आया कि कोई भी पार्टिकल वेलोसिटी ऑफ लाइट से ट्रेवल नहीं कर सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the mass of a body increase as its velocity. Body का मास इंक्रीज करेगा इफ इट्स वेलोसिटी, हमें पता है m equal to M naught upon root one minus V square upon C square. यदि वेलोसिटी को इंक्रीज करोगे तो ये फैक्टर क्या करेगा, ये फैक्टर डिक्रीज करेगा, ये फैक्टर डिक्रीज करेगा तो m क्या करेगा, m आपका इंक्रीज करेगा। ठीक है भाई, तो वेलोसिटी को क्या करना पड़ेगा आपको, वेलोसिटी को इंक्रीज करना पड़ेगा, जिससे आपका one minus V square upon C square factor decrease होता हुआ चला जाएगा, और ये वन अपॉन में है तो ये वैल्यू इंक्रीज करेगी, तो m क्या करेगा आपका इंक्रीज करेगा। तो आपको वेलोसिटी को क्या करना पड़ेगा, इंक्रीज करना पड़ेगा। तो option A is the right option. Next question है आप, the half life of an elementary particle moving with speed 0.9 c is measured to be 5 into 10 to the power minus 8 second. The proper half life is. तो वो कह रहा है कि एक पार्टिकल है, एलिमेंट्री पार्टिकल, जो किस वेलोसिटी से चल रहा है, जो कि 0.9 c वेलोसिटी से चल रहा है, उसका जो लाइफ हाफ लाइफ मेजर की जाती है, मेजर यानी कि appearing time t equal to दिया हुआ है 5 into ten to the power minus eight second. उसका प्रॉपर लाइफ टाइम यानी कि actual life time T naught हमें मेजर करना है। We know that according to time dilation t equal to T naught upon root one minus V square upon C square. Clear है भाई? तो T हम दिया हुआ है, टी कितना हो गया five into ten to the power minus eight equal to T naught हमें निकालना है upon root one minus velocity कितनी गिवन है zero point nine c upon c का होल स्क्वायर। सी से आपका सी कैंसिल आउट हो गया, तो टी नॉट इक्वल टू कितना हो जाएगा आपका, टी नॉट इक्वल टू हो जाएगा five into ten to the power minus eight into square root उधर चला जाएगा, वन माइनस पॉइंट नाइन का स्क्वायर करोगे तो कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट एट वन। ठीक है भाई, तो ये कितना आ गया आपका five into ten to the power minus eight into square root में से जब वन में से आप पॉइंट पॉइंट एट वन को सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपको कितना मिल जाएगा जीरो पॉइंट वन नाइन। ठीक है भाई, इसका स्क्वायर रूट ले लोगे और कैलकुलेट कर लोगे तो आपको क्या मिलता है स्क्वायर रूट लेने के बाद five into ten to the power minus eight eight into zero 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 point four three five nine, और जब आप मल्टीप्लाई कर दोगे इसकी तो आपको कितना मिल जाएगा ये two point one seven into ten to the power minus eight second. Two point one seven को क्या लिख सकते हैं हम two point two into ten to the power minus eight second. तो right option is option A is the right option. ठीक है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the kinetic energy of a move body moving with high speed b is given by. Relativistic kinetic energy की बात कर रहा है और रिलेटिविस्टिक काइनेटिक एनर्जी कितनी होती है हमारी m minus m naught c square. ठीक है भाई, तो रिलेटिविस्टिक काइनेटिक एनर्जी होगी हमारी m minus m naught c square. तो option C is the right option. Next question, the relativistic kinetic energy is given by the expression. तो वो कह रहा है कि रिलेटिविस्टिक काइनेटिक एनर्जी के लिए कौन सी एक्सप्रेशन सही है यहाँ पर। तो हमें पता है कि अगर हम बात करें यहाँ पर मोमेंटम भी दिया हुआ है आपको, हर इक्वेशन में मोमेंटम दिया हुआ है, रेस्ट मास एनर्जी दी हुई है, तो यानी कि E equal to E square equal to P square C square plus M naught square C की पावर फोर, यानी कि हमें कौन सी इक्वेशन का यूज करना पड़ेगा। ठीक है भाई, अब हमें काइनेटिक एनर्जी चाहिए तो total energy is equal to kinetic energy plus rest mass energy. तो E equal to kinetic energy को हम क्या लिख सकते हैं ई के, यहाँ पर ई के दिया हुआ है, और रेस्ट मास एनर्जी कितनी होती है एम नॉट, उसे हम क्या लिख सकते हैं E naught, where E naught equal to M naught C square, M naught C square. ठीक है भाई, तो ये वैल्यू को उठाकर हम कहाँ पुट कर देंगे, इक्वेशन नंबर वन में। तो लेफ्ट हैंड साइड में क्या हो जाएगा आपका, ई के प्लस ई नॉट का whole square equal to P square C square plus, अगर हम इस इसको देखें एम नॉट स्क्वायर सी की पावर फोर, तो ये किसके बराबर हो जाएगा, ई नॉट स्क्वायर। यहाँ से ई नॉट स्क्वायर कर लो आप, ई नॉट स्क्वायर करोगे तो क्या हो जाएगा आपका एम नॉट स्क्वायर सी की पावर फोर। लेफ्ट हैंड साइड में स्क्वायर ओपन कर दो तो E K square plus E naught square plus two E K E naught equal to आपका आ जाएगा P square C square plus E naught square. तो आप देखोगे कि ई नॉट स्क्वायर से आपका E naught square cancel out हो गया। आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है ई के, काइनेटिक एनर्जी निकालनी है। तो काइनेटिक यहाँ से इतना कैलकुलेट करने की जरूरत ही नहीं है, इस वाली इक्वेशन से सीधे आ जाओ भाई रिजल्ट की तरफ। ये तो आगे आ गए हम एक स्टेप, इस वाले रिजल्ट से सीधा आ जाओ, ये स्टेप यहाँ पर करने करने की हमें कोई जरूरत ही नहीं है। यहीं से हमें दिख रहा है कि अगर हम इसका स्क्वायर रूट ले लें तो लेफ्ट हैंड साइड में क्या आ जाएगा हमारा, E K plus E naught equal to root P square C square plus E naught square. तो ई के इक्वल टू कितनी हो जाएगी आपकी, root P square C square plus E naught square minus E naught. तो right option is option C. तो option C is the right option. Next question है आपका energy of proton in mega electron volt. अगर रेस्ट मास एनर्जी की बात करें तो एनर्जी की रेस्ट मास एनर्जी कितनी होती है हमारी, एम नॉट सी स्क्वायर। तो यहाँ प्रोटॉन का मास लिख देंगे हम 1.67 into ten to the power minus twenty seven into three into ten to the power eight का स्क्वायर। ठीक है भाई, किसमें पूछा है इसने, सारे आंसर हमारे इलेक्ट्रॉन वोल्ट में दिए हुए हैं। तो ये आ गया आपका जूल में। तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट करने के लिए आप क्या करोगे, इसे 1.6 into ten to the power minus nineteen से इसे क्या करना पड़ेगा आपको, डिवाइड करना पड़ेगा। ठीक है, तो इस किस किस में कन्वर्ट हो जाएगा आपका, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। और जब ये कैलकुलेट कर लोगे तो आपको कैलकुलेट करके कितना मिल जाएगा ये, तो ये आ जाती है आपकी nine thirty eight point two seven into ten to the power six electron volt. ठीक है भाई, तो इसे क्या लिख सकते हैं हम, nine thirty eight point two seven mega electron volt. तो इसमें से हमें कोई ऑप्शन नहीं है, तो नन ऑफ द अबव, तो option D is the right option. Next question है आपका।
At what speed the mass of an object will will be double of its rest mass. तो कह रहा है कि किस स्पीड पर एक पार्टिकल का अपीयरिंग मास उसके रेस्ट मास का टू टाइम्स हो जाएगा। तो m की वैल्यू हमें पता है m naught upon root one minus v square upon c square equal to two m naught. ठीक है भाई, एम नॉट से एम नॉट कैंसिल आउट हो गया, तो यहाँ से root one minus v square upon c square equal to कितना आ गया आपका वन बाई टू, फोर नहीं वन बाई टू, और one minus v square upon c square equal to कितना हो जाएगा आपका वन बाई फोर। ठीक है भाई, तो यहाँ पर आपका v square upon c square equal to कितना हो जाएगा one minus one by four equal to three by four. तो वी स्क्वायर इक्वल टू कितना हो गया आपका थ्री बाई फोर का square root, oh square root into c square, यहाँ पर हमने सीधा ये बी कर दिया। ठीक है भाई, तो कितना आ गया भाई आपका root three by two into c. ठीक है भाई, इसने वैल्यू पुट पूछी है तो आप इसको जब कैलकुलेट करोगे root three by two into c की वैल्यू रख दोगे आप three into ten to the power eight, तो आपको सॉल्व करके कितना मिल जाता है ये nine two point five nine into ten to the power eight equal to two point six into ten to the power eight metre per second. तो right option is option B. ठीक है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, any velocity v added relativistically to velocity of light gives the result. तो हमें पता है कि कोई भी वेलोसिटी स्पीड ऑफ लाइट में रिलेटिविस्टिकली ऐड हो या सब्ट्रैक्ट हो, स्पीड ऑफ लाइट पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, हमेशा क्या रहेगी वो सी। तो option A is the right option. Next question है आपका, the kinetic energy of an electron rest mass m naught moving with velocity 0.6 c। तो एक इलेक्ट्रॉन है जिसका रेस्ट मास है एम नॉट और वेलोसिटी दी है 0.6 c, उसकी उसने काइनेटिक एनर्जी पूछी है। तो काइनेटिक एनर्जी की बात करें तो काइनेटिक एनर्जी कितनी होती है हमारी m minus m naught c square. ठीक है भाई, तो m की वैल्यू आप पुट कर दोगे यहाँ पर, m की वैल्यू कितनी हो जाएगी m naught upon root one minus v square upon c square minus m naught into c square. तो एम नॉट को कॉमन ले लोगे आप, तो यहाँ पर क्या बचेगा one upon root one minus v की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है जीरो पॉइंट सिक्स सी, तो zero point six c upon c का होल स्क्वायर, एम नॉट हमने कैंसिल एल एम नॉट हमने कॉमन ले लिया है तो minus M naught C square. ठीक है भाई, तो आपका कितना आ जाएगा काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू, इस फैक्टर को जब आप सॉल्व कर लोगे तो आपको कितना मिलता है 0.8 minus one into M naught C square. C से यहाँ सी कैंसिल आउट हो गया, तो ठीक है भाई, यहाँ से पॉइंट टेन, ठीक है, जब इसे आप ऊपर एलसीएम ले लोगे तो कितना बचेगा आपका two upon eight M naught C, zero point two five M naught C square. तो राइट ऑप्शन इज आपका option A, option A is the right option. Next question है आपका wavelength of photon whose energy is equal to the rest energy of electron। यानी कि वो कह रहा है कि एक फोटोन की वेवलेंथ निकालनी है जिसकी total energy, energy of photon is equal to rest energy of electron. तो हमें पता है एम सी स्क्वायर, इसमें एम किसका आएगा, इसमें मास ऑफ फोटोन आ जाएगा, equal to M naught C square, और एम नॉट किसका होगा यहाँ पर, इलेक्ट्रॉन का। भाई टोटल एनर्जी हमारी होती है एम सी स्क्वायर और रेस्ट मास एनर्जी हमारी होती है M naught C square. Total energy किसकी दी है, फोटोन की, तो ये किसका मास आ जाएगा लेफ्ट हैंड साइड में, फोटोन का। रेस्ट मास एनर्जी किसकी दी है क्वेश्चन में, इलेक्ट्रॉन की, तो रेस्ट मास किसका आ जाएगा, इलेक्ट्रॉन का। तो यहाँ पर M naught of phot, M of photon, M of photon equal to क्या आ गया, M naught of electron, C square से सी स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया। यानी कि जो इलेक्ट्रॉन का एपरिंग मास है वो किसके बराबर है, इलेक्ट्रॉन के रेस्ट मास के बराबर है। हमको क्या कैलकुलेट करना है, de Broglie wavelength lambda equal to H upon P equal to H upon M B. किसके लिए कैलकुलेट करनी है, फोटोन के लिए। तो फोटोन के लिए lambda P equal to H upon mass of photon into B, और मास ऑफ फोटोन किसके बराबर आ गया हमारा, mass of electron according to the problem, तो mass of electron into B. और फोटोन की वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, यहाँ पर हम सीधा कर दें फोटोन की वेलोसिटी के लिए यहाँ पे क्या बी को किसे रिप्लेस कर देंगे, सी से। फॉर यहाँ लिख देते हैं for photon v equal to c, तो यहाँ पर v equal to c value put कर दो आप, 6.6 into ten to the power minus thirty four, rest mass of electron 9.1 into ten to the power minus thirty one, speed c 3 into ten to the power eight metre per second. ठीक है भाई, इसे कैलकुलेट करते हैं, कितना जाता है हमारा zero zero point two four one into ten to the power कितना हो गया भाई, थर्टी वन है, और ये कितना है हमारा एट है, थर्टी वन एट के ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री ऊपर चला गया, ट्वेंटी थ्री ऊपर जाने के बाद पॉजिटिव हो गया ट्वेंटी थ्री, यहाँ पे कितने बचे माइनस का इलेवन।
ठीक है भाई, ठीक है भाई। तो अब क्या करोगे आप, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री में से इलेवन, ठीक है। तो आपको एंगस्ट्राम में आंसर दिया हुआ, एंगस्ट्राम में चेंज कर देंगे तो एंगस्ट्राम में कितना हो जाएगा, two point zero two four into ten to the power minus ten metre. तो एंगस्ट्राम में कितना आ गया आपका, lambda equal to zero point zero two four angstrom. तो राइट ऑप्शन हमारा हो जाता है ऑप्शन डी। तो option D is the right option. ठीक है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, a particle of rest mass m naught is moving with speed of c upon root two, its mass will be. तो एक पार्टिकल है जिसका रेस्ट मास एम नॉट ही है, लेकिन वेलोसिटी कितनी दी है उसकी, c अपॉन रूट टू। तो इसका मास, एपरिंग मास पूछा है, तो m equal to according to variation of mass m naught upon root one minus v square upon c square. हमें क्या गिवन है, हमें वेलोसिटी गिवन है, तो रूट वन माइनस we की वैल्यू कितनी दी है, सी, तो c square upon root two का टू इंटू सी स्क्वायर, इससे कैंसिल आउट हो गया, तो m naught upon root one minus one point two, LCM ले लिया तो कितना आ गया आपका रूट टू एम नॉट। तो right option is root two m naught दिया है, एम नॉट की रूट टू की वैल्यू रखी है, रूट टू की वैल्यू कितनी, one point four one m naught. Right option is right, इनमें से कोई भी नहीं है, ठीक है, तो right option is option D, option D is the right option. ठीक है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, a particle of rest mass m naught is moving with speed of c upon root two, its energy will be. तो वेलोसिटी फिर से लास्ट वाले क्वेश्चन की तरह दिया हुआ है c अपॉन रूट टू, इसमें एनर्जी पूछी है, तो एनर्जी कितनी हो जाएगी हमारी, एम सी स्क्वायर, यानी कि अब m कैलकुलेट करना पड़ेगा, m इक्वल टू कितना हो जाएगा, m naught c square upon root two one minus v square upon c square. Velocity हमारी गिवन है, तो equal to m naught c square upon root one minus v की वैल्यू कितनी दी है, सी अपॉन रूट टू, तो c square upon two into c square, ये इससे कैंसिल आउट हो गया, तो ये कितना आ जाती है आपकी एनर्जी, एनर्जी इक्वल टू आ जाइए m naught c square upon root one minus one upon two. LCM ले लोगे तो आपको कितना आंसर आ जाएगा, equal to root two m naught c square. तो राइट रूट टू की वैल्यू कितनी होती है आपकी, one point four one m naught c square. तो right option is option A, option A is the right option. ठीक है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, A particle of rest mass m naught moving with speed c upon root 2, its kinetic energy. Last question वाले की तरह ही है, जैसे दो लास्ट टू क्वेश्चन किए हैं हमने। तो काइनेटिक एनर्जी की बात करें तो काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाती है, m minus m naught c square. और अभी हमने कैलकुलेट किया था उसी की तरह हम कैलकुलेट कर लेंगे कि एम नॉट की वैल्यू कितनी आती है। एम नॉट की value c upon root two रख के रख जाएगी रूट टू एम नॉट। तो यहाँ से कितना हो जाएगा आपका root two m naught minus m naught c square. तो एम नॉट कॉमन ले लोगे तो कितना हो जाएगा आपका root two minus one m naught c square. Root two की value one point four one minus one m naught c square, तो equal to zero point four one m naught c square. तो right option is option B is the right option. ठीक है भाई। Due to relativity the correction in length of the object take place. तो हमें पता है कि रिलेटिविटी के अकॉर्डिंग जिस डायरेक्शन में कोई भी बॉडी या रॉड मूव करती है उसी डायरेक्शन में हमें क्या अपीयर होती है, कॉन्ट्रैक्ट अपीयर होती है। परपेंडिकुलर डायरेक्शन में कोई भी चेंज नहीं होता। तो right option is along the direction of motion. तो A option is the right option. Next question है आपका, in time dilation transformation define by. तो टाइम डायलेशन ट्रांसफॉर्मेशन को कौन डिफाइन करता है? म्यून थ्योरी एक्सप्लेन करती है, ट्विंस पैराडॉक्स भी एक्सप्लेन करता है। तो both A and B are the right option. तो आंसर इज ऑप्शन सी। ठीक है भाई। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, a photon have a spin of, photon की स्पिन क्या उतनी होती है हमारी वन। तो right option is option B. Next question है, mu meson have a speed comparable to speed of light. हमें पता है कि म्यू मेसोन जो ट्रेवल करता है वो 0.998 सी वेलोसिटी से मूव करता है। तो राइट ऑप्शन हो जाता है आपका A, option A is the right option. तो ये थे आपके all about relativity. Video already काफी बड़ी बन गई है, तो रिमेनिंग क्वेश्चन हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। Thank you.